Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. This is Dipesh Bhandari. तो गाइस आज हम डिस्कस करेंगे Nifty का एनालिसिस, Banknifty का एनालिसिस। आज मुझे VOLTAS में क्या Profit हुआ और बाकी मैंने क्या trade लिया, उसके पीछे का रिस्क रिवॉर्ड और लॉजिक क्या था। तो चलिए अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज Nifty की ओपनिंग हुई थी 17,965 के आसपास और इसकी क्लोजिंग ऑलमोस्ट 99 पॉइंट्स नीचे 17,844 के आसपास हुई है। अब बात करते हैं पहले 5 मिनट की। तो 5 मिनट में हम चेक करते हैं। सबसे पहले आज थोड़ी सी गैप ओपन हुई, ओपन होते सारी नीचे आ गई। हमने कल वाली वीडियो में डिस्कस किया था, अगर आपने कल वाली वीडियो नहीं चेक किया तो do checkout, आपको वीडियो के लास्ट में वो मिल जाएगा आपको लिंक उसका। हमने कल वाली वीडियो में बताया था ये रेजिस्टेंस है, यहाँ से मार्केट सेल ऑफ के लिए प्लान हो सकती है। तो मार्केट जैसा कि ऊपर गया, यहाँ से अगेन थोड़ा सा नेगेटिव कैंडल बना, वहाँ से एकदम से सेल ऑफ आना शुरू हो गया। उसके बाद थोड़ा सा रेंज बाउंड किया और अगेन एक पूरा प्रॉपर आज हमें एक डाउन ट्रेंड दिख रहा था। आज जो Nifty का लो लगा है वो 17,818 के आसपास लगा है और इसकी क्लोजिंग 17,844 के आसपास है। हमने कहा था यहाँ से ब्रेकडाउन आने के बाद 17,871 का फर्स्ट टारगेट, 815 का दूसरा टारगेट और तीसरा टारगेट हमारा 729 का है। तो ये टारगेट हमारा अभी भी कायम है। तो अब हम बात करते हैं कल के लिए हमारा क्या प्लान ऑफ एक्शन होना चाहिए। सबसे पहले गाइस मेरे को जो रेजिस्टेंस लग रही है अब वो लग रही है ऑलमोस्ट इस लेवल के आसपास, वो 909 से लेकर के ऑलमोस्ट ये लेवल जो अपना निकल करके आ रहा है 917 के आसपास। तो यानी कि ये रेंज में अगर मार्केट कहीं रहेगा तो यहाँ पर एक हमें सेल ऑफ के लिए प्लान कर सकते हैं। तो ये हमें एरिया, ये एरिया जब भी मार्केट अगर कहीं भी खुलता है ऊपरली साइड ये रेंज में जाता है तो यहाँ से सेलिंग प्रेशर देखने के लिए मिलेगा और वो हमारा थर्ड टारगेट भी अचीव कर देगा। पहला टारगेट 871 का अचीव हो गया, सेकंड भी ऑलमोस्ट हो गया है और उसी के रेंज के बीच में बंद किया है। अगर कल, कल कहीं इधर कहीं मिलता है हमें तो यहाँ से हम सेल ऑफ करेंगे, स्टॉप लॉस हम 25 से 30 रुपये रखेंगे और टारगेट 815 से लेकर के 17,730 तक के हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो वैसे होगी Nifty की बात। अब बात करते हैं Banknifty की। तो Banknifty में क्या हुआ, अगेन एट पार खुला, थोड़ा सा ऊपर खुला 89 पॉइंट्स, खुलते सारी एक रेंज बनाना शुरू कर दिया। 269 की अपनी रेजिस्टेंस थी और इसका हाई आज कितना लग गया 292 के आसपास का। हाई लगने के बाद ही एकदम से इसमें सेल ऑफ आना शुरू हो गया था और बाद में जब प्रॉपर एक ब्रेकडाउन आया 41,110 के आसपास, तब सीधा इसका 40,830 के आसपास इसका टारगेट अचीव हो गया है। वो अब हम बात करते हैं पहले डेली बेसिस पर Banknifty की। तो गाइस डेली बेसिस पर मेरे को ये दिख रहा है इसने हमारी प्रॉपर रेंज को काट दिया है, तो हम नीचे के लिए टारगेट एक्सपेक्टेशन अब रख सकते हैं। तो 40,167, जो भी लोग पोजिशनल करना चाहते हैं वो 40,167 और बिल्कुल बॉटम 39,500 के आसपास का एक टारगेट रख सकते हैं। अब बात करते हैं 30 मिनट की, क्योंकि हमें कल के लिए क्या हमें क्या प्लान ऑफ एक्शन रहना चाहिए। अगर Banknifty कल इसी रेंज में कहीं मिलती है तो ऊपरली साइड पे मेरे को ऐसा लगता है कि 40,900 के आसपास अगर इधरली साइड पे कुछ मिल जाता है ऑलमोस्ट ये लेवल के आसपास। अगर इधर कहीं मिल जाती है Banknifty शॉर्ट करने के लिए तो मैं डेफिनेटली इस लेवल पे शॉर्ट करूंगा with a target of 4100। मेरा स्टॉप लॉस जो रहने वाला है कल के लिए, इधर मैं शॉर्ट करूंगा, अगर इधर मेरे को मिलेगा तो टारगेट मैं ये एक्सपेक्टेशन रखूंगा, स्टॉप लॉस मेरा रहेगा ऑलमोस्ट मैं ये लेवल का स्टॉप लॉस प्लान कर सकता हूँ। ये जो मेरा रिस्क रोड निकल करके आएगा वन इस टू थ्री निकल के आएगा। जो मेरा स्टॉप लॉस रहेगा वो ऑलमोस्ट रहेगा टू थर्टी पॉइंट्स का, टारगेट मैं 700 पॉइंट तक के भी एक्सपेक्टेशन रख सकता हूँ। तो गाइस ये मैं थोड़ा पोजिशनल Banknifty को लेकर के चलूँगा, क्योंकि अगर थोड़ा वॉल्टाइल हुआ तो इसमें अच्छा PROFIT हमें मिल सकता है। तो गाइस अब बात करते हैं मेरे पी एंड एल की। तो एंजल वन पे चलते हैं, एक बार आप सबके लिए रिफ्रेश कर देता हूँ मैं। तो रिफ्रेश करने के बाद हम चलेंगे ऑर्डर्स पे, देन देखते हैं अपनी पोजीशंस। तो पोजीशंस ओवरऑल आपको लॉस दिख रहा होगा थर्टी टू टू ट्वेंटी फोर के आसपास का। हमने क्या किया आज देख लो गाइस, वोल्टास का जो लगा है 3.65 के आसपास वोल्टास में क्लोजिंग आई है, यानी कि हमने बारह रुपये पे ली थी और क्लोजिंग इसकी 3.65 है, बट हमने एग्जिट बहुत पहले कर ली थी। ऑर्डर हिस्ट्री में जाएंगे तो वोल्टास हमने निकाल दिया था तेरह रुपये के आसपास का, और इसका हाई कितना लगा है वो हम अभी चेक करते हैं। हम यहाँ पर आ गए ज़ीरोधा में, तो इसका हाई चेक करते हैं वोल्टास का कितना लगा है आज का। तो जो आज का हाई लगा है वो एक सेकेंड में फिर से करता हूँ, आज का हाई लगा है थर्टीन पॉइंट फिफ्टी का। सो थर्टीन पॉइंट फिफ्टी यानी कि आप चेक कर सकते हो कि साढ़े तेरह का हाई लगा और तेरह रुपये पे मैंने बेच दिया था। अब मैंने बेचने का लॉजिक देख लो आप। सबसे पहले मैंने साढ़े तेरह पे क्यों बेचा, ये खुला था आई थिंक, हम चेक देखे तो और नौ पॉइंट पच्चीस के आसपास खुला था, साढ़े तेरह का हाई लगा और मैंने तेरह पर क्यों बेच दिया। हम पहले इसकी बात करते हैं क्यों, क्यों मैं इसमें PROFIT बुक करके निकल गया। वोल्टास का चार्ट एक बार आप सबके लिए खोलता हूँ। अगर मैं लास्ट तक होल्ड करता तो इसमें बड़ा लॉस मेरे को हो जाता, बट मैं क्यों निकल गया अब उसका हम लॉजिक फाइंड आउट करते हैं। सबसे पहले गाइस एक ही चीज़ मैं आपको बोलता हूँ, अगर कोई स्टॉक आपके फेवर में नहीं खुलता है तो समझदारी यही रहती है कि आप उसमें एक बारी के लिए एग्जिट ले जाओ। अब एक स्टॉक का क्या हुआ, मेरे फेवर में नहीं खुला था, ये एट फिफ्टी नाइन यानी कि चार रुपये खुला था, बट मेरे ऐसी एक्सपेक्टेशन थी कि एक बार ये सपोर्ट टच करने नीचे आ सकता है, और सपोर्ट इसकी ऑलमोस्ट इस लेवल के आसपास ही आठ सौ, साढ़े आठ सौ के आसपास, eight fifty point ninety five, और वोल्टास का लो क्या लगा एट फिफ्टी पॉइंट थर्टी फाइव, यानी कि यहाँ से एक अच्छा मोमेंटम दो परसेंट का ऊपर आ गया। तो मुझे पता था यहाँ पर मेरे को निकलना पड़ेगा, यहाँ से हो सकता है और भी सेल ऑफ आ जाता, अगर सेल ऑफ आता और भी पैनिक सेलिंग आ सकती थी, बट ज़्यादा चांसेस के बाइंग के थे क्योंकि हमारी जो सोच थी उससे अगेंस्ट से खुल गया था। तो यही कारण था जो मैंने वोल्टास निकाल दिया था, उसमें PROFIT बुक कर लिया था। और फिर निफ्टी में थोड़ा सा लॉसेज हो गया, जो मार्केट हमारी एज पर एक्सपेक्टेशन ही चली थी, बट strategy में थोड़ी बहुत गड़बड़ गड़बड़ हो गई थी, जिसके कारण हमें थोड़ा सा लॉसेज फेस देखने के लिए मिल गया था। तो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो like share comment and subscribe my channel. Thank you and have a nice day.